नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel PFP में। आज हम Chemcon Speciality Chemicals के बारे में बात करने वाले हैं, जहां पर हमें भारी गिरावट देखने को मिल सकती है। ये स्टॉक हमें 40% Crash होता हुआ नजर आ सकता है। मेरी एनालिसिस क्या है ये मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। स्टॉक का लास्ट ट्रेडेड प्राइस है थ्री नाइन्टी रुपीज़, जो कि 2% नीचे है। 1400 करोड़ की मार्केट कैप है, 24 का पीई रेशियो है। फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे कि पिछले 3 सालों से रेवेन्यू लगातार नीचे आ रहा है और प्रॉफिट लगातार ऊपर जा रहा है, जिसका सिंपल मतलब है कि आपको यहाँ पर मार्जिन में अच्छा खासा इंप्रूवमेंट देखने को मिला। तो as a small cap company इनका फाइनेंशियल परफॉर्मेंस आपको डिसेंट नजर आता है, अच्छा नजर आता है। कंपनी को लिस्ट हुए एक साल हो चुका है, लेकिन इंस्टीट्यूशन ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है। 74% का हिस्सा अभी तक प्रमोटर के पास है और बाकी का रिटेल कैटेगरी में दिखाई पड़ता है। म्यूचुअल फंड ने और एफ आई आईज ने नेग्लिजिबल इन्वेस्टमेंट किया है। म्यूचुअल फंड ने फिर भी 1% से थोड़ा सा ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया है, लेकिन एफ आई आईज का 0.09% का नेग्लिजिबल इन्वेस्टमेंट हमें दिखाई पड़ता है। स्टॉक के चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि स्टॉक की लिस्टिंग 700 प्लस लेवल्स पर हुई थी। उसी दिन पर यह स्टॉक हमें 600 रुपए के नीचे आता हुआ नजर आया और अभी तक ये स्टॉक 600 तक फिर भी कभी नहीं गया है। कंटिन्यूअसली स्टॉक में गिरावट देखने को मिली। कुछ ही दिनों में ये स्टॉक हमें 400 के लेवल पर दिखाई पड़ता था और 400 का लेवल बहुत बार एज अ इंपॉर्टेंट सपोर्ट देखने को मिला। सपोर्ट लेता साढ़े चार सौ तक जाता, 500 तक जाता, फिर से गिरावट देखने को मिलती। एक बार ये स्टॉक हमें साढ़े पाँच सौ के लेवल तक जाता हुआ नजर आया, 550 का लेवल टच हुआ, उसके बाद फिर से गिरावट देखने को मिली। सेम वही स्टोरी रिपीट हो रही थी। 400 का लेवल ही आपको एज अ स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिखाई पड़ता था, लेकिन फिलहाल ये 400 का लेवल भी टूटता हुआ नजर आता है। स्टॉक ने यह आज लेवल तोड़ दिया है 2% की गिरावट के साथ। ये 390 पे क्लोज हो चुका है, तो स्टॉक में वीकनेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुकी है। डेली आरएसआई के बारे में बात करें, डेली आरएसआई 25 पर चल रहा है। बहुत ही ज़्यादा ओवरसोल्ड सिचुएशन दिखाई पड़ती है और बहुत ही ज़्यादा वीक सिचुएशन नजर आती है। वीकली चार्ट के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे वीकली चार्ट पर इसका वीकली आरएसआई 33 हो चुका है, जो कि बहुत ही ज़्यादा वीक हो चुका है। जनरली अगर वीकली आरएसआई 40 या उसके आसपास आता है तो एक अच्छा लेवल होता है जहां से खरीदारी कर सकते हैं, लेकिन ये ब्लू चिप कंपनीज के लिए एप्लीकेबल है, लार्ज कैप्स के लिए ज़्यादा एप्लीकेबल है, जबकि केमकॉन हमें स्मॉल कैप दिखाई पड़ता है। अगर ये और गिर गया, 1000 करोड़ से भी कम मार्केट कैप हो गई, तो ये हमें माइक्रो कैप कैटेगरी में जाता हुआ भी नजर आ सकता है। तो स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिल सकती है, क्लियरली दिखाई पड़ता है। इसका जो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट था 400 का लेवल, वो तो हमें टूटता हुआ नजर आया। आज ही स्टॉक ने गिरावट दिखा दी है। यहाँ पर और भी गिरावट आपको देखने को मिल सकती है, ये तो दिखाई पड़ता है, लेकिन कितनी गिरावट हो सकती है उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो जनरली जब भी ऐसा कोई ब्रेकडाउन आपको देखने को मिलता है, ये ब्रेकडाउन तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि 400 लेवल जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट इसीलिए था क्योंकि पिछले एक साल से ये स्टॉक 400 के लेवल पर ही टिका हुआ है। तो एक लंबा सपोर्ट था, लंबा टाइम फ्रेम यहाँ पर निकाला है, तो कौन सा रेजिस्टेंस था ऊपर के साइड पर वो हमें देखना पड़ेगा।
इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस आपको कौन सा दिखाई पड़ेगा? 550 का लेवल दिखाई पड़ेगा, जहां से कई बार स्टॉक हमें रिटर्न होता हुआ नजर आया। आप देख पाएंगे यहां पर भी वो रेजिस्टेंस लिया था, यहां पर भी लिया और यहां पर भी 550 का लेवल एज अ रेजिस्टेंस देखने को मिला। तो 400 और 550 डिस्टेंस कितना है? 150 पॉइंट्स का डिस्टेंस है। तो बस उतनी ही गिरावट हमें नीचे एक्सपेक्ट करनी चाहिए। ये बेसिक टेक्निकल्स है। तो यहाँ पर 400 से अगर यहाँ पर 150 पॉइंट्स की गिरावट आपको दिखाई पड़ती है, 250 के लेवल्स हमें एक्सपेक्ट करने चाहिए। 250 यानी कि ऑलमोस्ट 40% की गिरावट हमें एक्सपेक्ट करनी चाहिए। ऑफ कोर्स ये एक दिन में या फिर एक हफ्ते में नहीं होगा, स्लोली स्लोली आपको ये होता हुआ नजर आ सकता है। ये होगा नहीं होगा ये भी किसी को नहीं पता है, इसकी गारंटी नहीं होती है। लेकिन लास्ट हमने ऐसा एक टेक्निकल एनालिसिस किया था आईओएलसीपी के रिलेटेड कि आईओएलसीपी में उसी प्रकार का Crash देखने को मिल सकता है। वो वीडियो हमने तकरीबन दो महीने पहले बनाया था, उसके बाद स्टॉक थोड़ा सा ऊपर गया, थोड़ा सा कॉन्सोलिडेट किया, लेकिन आज हमें वो Crash होता हुआ नजर आया, वो सपोर्ट उसने तोड़ दिया है। तो बहुत लोगों को उससे फ़ायदा हुआ है, बहुत लोग वहाँ से निकल चुके हैं। तो बस यहाँ पर सेम सिचुएशन दिखाई पड़ती है। केमकॉन में भी 400 का लेवल टूटता हुआ नजर आया, तो एज ए इन्वेस्टर आपको बहुत ही ज़्यादा अलर्ट हो जाना चाहिए। देखिए कंपनी ओवरऑल मुझे डिसेंट नज़र आती है, बहुत बुरी कंपनी नहीं है, लेकिन इंस्टीट्यूशन का इंटरेस्ट आपको नज़र नहीं आता और as a small cap company risk ही बहुत ज़्यादा होती है और एज अ रिटेलर हमारी इतनी कैपेसिटी नहीं होती है कि एक अच्छी कंपनी को हम होल्ड कर पाएंगे उसके बुरे समय में। इसीलिए टेक्निकल्स को थोड़ा सा फॉलो करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। और इस कंपनी पर मैंने कई बार वीडियोज़ भी बनाए हैं, 400 पर मैंने खरीदने को भी कहा था, एज अ सपोर्ट दिखाई दे रहा था, इसलिए यहाँ पर मेरा फ़र्ज़ बनता है कि जब यहाँ से निकलने का टाइम है तो वो भी मैं आपको बता दूं। हालांकि मैक्सिमम लोगों ने तो 500 पे ही प्रॉफिट बुक कर लिया है, 550 तक भी नहीं रखा था, वो अलग बात है। लेकिन केमकॉन और हैप्पीएस्ट माइंड ये दोनों स्टॉक मैंने एक साथ कई बार दो तीन वीडियो में, चार पांच वीडियो में कवर किए हैं। हैप्पीएस्ट माइंड तो चल गया, अभी वहाँ पर प्रॉफिट हो रहा है तो वो सब ठीक है। उसे अगर हम फिर से नहीं कहेंगे कि भाई यहाँ पर निकलना चाहिए, होल्ड करना चाहिए, वो चलेगा। लेकिन केमकॉन में अगर आगे लॉस हो सकता है तो ये मेरी जिम्मेदारी बनती है कि यहाँ पर आपको बताना चाहिए। तो क्लियरली यहाँ पर अभी ये वीक हो चुका है, यहाँ पर एग्जिट लेने के बारे में सोचना चाहिए। अगर आपने अभी तक ये स्टॉक खरीदा है तो आप अपना ड्यू डिलीजेंस कर लीजिए। जरूरी नहीं है कि मैं कह रहा हूँ वो सच होगा, ये स्टॉक ऊपर भी जा सकता है, लेकिन जो चार्ट पर नजर आता है वो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो चांसेस ये ज़्यादा नजर आते हैं कि स्टॉक वीक हो जाएगा। अब ये कहाँ तक जाएगा ये बताना मेरे हिसाब से अभी फिलहाल के लिए तो पॉसिबल नज़र नहीं आता है, क्योंकि नीचे कोई चार्ट ही नहीं है। जितना ये गिरेगा ऑल टाइम लो होता जाएगा, नीचे कोई सपोर्ट दिखाई नहीं पड़ेगा, तो यहाँ पर थोड़ा बताना मुश्किल हो जाएगा। तो अगर आपकी वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ कोई फीडबैक दीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.